Never quit. If you stumble, get back up. What happened yesterday no longer matters. Today is another day. So get on tracks and move closer to your dreams. You can do it. You try, you fail. You try, you fail. The real failure is when you stop trying. Jack Ma, जो चाइना के सबसे टॉप रिच पर्सन में से एक है और दुनिया का तैंतीसवां सबसे अमीर व्यक्ति, जो कि एक समय बहुत ही गरीब फैमिली से बिलोंग करते थे और पढ़ाई में भी बहुत कमज़ोर थे। क्लास फोर में तीन बार और क्लास एट में दो बार फेल हुए थे और तीस बार से भी अधिक बार इंटरव्यू में रिजेक्टेड हुए थे, पर उन्होंने कभी भी हार नहीं माना and finally Alibaba dot com website को बनाया, जो अभी दुनिया का सबसे टॉप ई कॉमर्स वेबसाइट में से एक है। के एफ सी, जिनका चिकन रेसिपी आज पूरी दुनिया में famous है, I hope आप लोग सब जानते भी होंगे। लेकिन क्या आप जानते हैं इस सक्सेसफुल फूड कंपनी को स्टैंड करने के लिए के एफ सी के निर्माता कर्नल सैंडर्स ने कितनी मेहनत और कठिन परिस्थिति में अपना जीवन बिताया। उन्होंने अपना लाइफ में हर छोटे से छोटे काम किए। एक समय उनका लाइफ चारों तरफ failure ही failure था। के एफ सी के चिकन रेसिपी जो आज पूरी दुनिया में famous है, जो कि एक समय एक हज़ार नौ रेस्टोरेंट ने रिजेक्ट कर दिया था, पर फिर भी कर्नल सैंडर्स ने अपना जीवन में कभी हार नहीं माना एंड फाइनली पैंसठ साल की उम्र में उन्हें Success मिला और आज के एफ सी एक सौ अठारह कंट्रीज में पाए जाते हैं। इसलिए दोस्तों, हमेशा एक चीज़ याद रखिएगा, कोशिश करते रहना है, Success तो एक न एक दिन आएगा ही आएगा। क्या पता आपका कौन सा काम या सिद्धांत से आपका भाग्य बदल जाए। थॉमस अल्वा एडिसन, जिन्होंने बिजली की बल्ब आविष्कार की। लेकिन दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा कि बिजली की बल्ब किसने बनाया होगा? शायद हम लोग को ये सोचने के लिए वक्त ही नहीं है। लेकिन बिजली के बल्ब बनाने के लिए थॉमस अल्वा एडिसन ने एक हज़ार से भी अधिक बार असफल हुए थे, लेकिन उन्होंने कोशिश करना नहीं छोड़ा और उन्होंने कहा कि मैंने एक हज़ार बार असफल नहीं हुए, मैंने एक हज़ार बार ऐसे रास्ते ढूंढ निकाले जो काम नहीं आते। एमिनेम, जो दुनिया का सबसे टॉप रैप आर्टिस्ट में से एक है, एक समय जिनका गरीबी और ड्रग का नशा ने उन्हें सुसाइड करने के लिए भी मजबूर कर दिया था, लेकिन कुछ कारणवश वो बच गए। और यही नहीं, उनका अपने ही मॉम ने उनका ऊपर केस भी किया था और शादी होने की कुछ ही दिनों में उनका डिवोर्स हो गए। अब इन परिस्थिति में एक आदमी मेंटली कितना वीक हो सकता है, पर फिर भी उन्होंने अपना जीवन में हर वो मुश्किल और कठिनाई का सामना करके एक कामयाब इंसान बन के दिखाया। अल्बर्ट आइंस्टाइन, जो दुनिया का सबसे बुद्धिमान व्यक्ति माने जाते हैं, जिनका I Q level एक सौ साठ से भी ऊपर है, जो कि बचपन में एक मंदबुद्धि बालक कहा जाते थे और आठ साल तक कोई भी बातें नहीं बोलने के कारण टीचर ने उन्हें कहा था ये एक मंदबुद्धि बालक है, इसका लाइफ में कुछ हो नहीं सकता। और उसी दिन उन्होंने मन ही मन में एक target लिया और उन्होंने दिखा दिया एक मंदबुद्धि लड़का भी अपनी मेहनत, लगन और परिश्रम के बल पर इस दुनिया में कुछ भी कर सकता है। और जो बचपन में एक मंदबुद्धि बालक थे, उनका जन्मदिन आज यू एस ए में जीनियस डे के रूप में माने जाते हैं।
आईफोन के फाउंडर स्टीव जॉब्स, जो कि दुनिया का सबसे टॉप रिच पर्सन में से एक है, लेकिन क्या आप जानते हैं एक समय इनकी आर्थिक परिस्थिति खराब होने के कारण उन्हें कॉलेज के फर्स्ट ईयर में ही ड्रॉप आउट करना पड़ा था। और यही नहीं, उनका लाइफ में एक दिन ऐसी भी परिस्थिति आई जब उनके पास खाने के लिए भी पैसे नहीं थे और वे घर से सात किलोमीटर दूर हरे कृष्णा टेम्पल में जाते थे सिर्फ खाना खाने के लिए। इवन किराए का पैसा नहीं होने के कारण उन्होंने अपने दोस्त के घर जमीन पे भी सोए थे। इतनी कठिन परिस्थिति से गुजरने के बाद भी उन्होंने कभी भी अपना आर्थिक परिस्थिति के सामने अपने सपनों को झुकने नहीं दिया। क्रिस्टियानो रोनाल्डो, जिन्हें फुटबॉल का भगवान कहा जाता है, लेकिन क्या आप जानते हैं रोनाल्डो बचपन में कितनी मुसीबतें और कठिनाई का सामना किया है? दोस्तों, किसी ने बहुत कमाल की बात कही है, if you are born poor it is not your mistake, if you are die poor it is your mistake. Cristiano Ronaldo जो कि एक समय एक बहुत ही गरीब फैमिली से बिलोंग करते थे, उनके पिता एक नगर निगम में माली थे। पंद्रह साल की उम्र में उनके पिता का देहांत होने के कारण परिवार का सारा जिम्मेदारी उनके ऊपर आ गया था। घर को चलाने के लिए उनके मॉम ने दूसरों के घर में काम भी किए थे। बचपन में उन्हें हार्ट का प्रॉब्लम था और डॉक्टर ने उन्हें फुटबॉल खेलने से और दौड़ने से मना कर दिए। लेकिन लाखों मुसीबतें आने के बावजूद भी उन्होंने कभी भी अपना पैशन को नहीं छोड़ा, क्योंकि वो हमेशा अपना पैशन को फॉलो करते थे। और दोस्तों, ये बात सच है, अक्सर कामयाब वो ही होते हैं जो अपना पैशन को फॉलो करते हैं। अकॉर्डिंग टू रिसर्च छियानवे परसेंट लोग अपना पैशन को फॉलो ही नहीं करते और यही छियानवे परसेंट लोग उन चार परसेंट लोग के लिए काम करते हैं जो अपना लाइफ में सौ बार हारने के बावजूद भी अपना पैशन से कभी भी गिव अप नहीं करते। दोस्तों, हमेशा एक चीज़ याद रखिएगा, भीड़ में मत चलिए, अपना पैशन को फॉलो कीजिए, अपना टैलेंट को ढूंढ निकालिए और उसके ऊपर जी जान लगा दीजिए। आप देखना, आपको सक्सेस होने से कोई भी नहीं रोक सकता। माइकल जॉर्डन, जिन्हें बास्केटबॉल का भगवान माने जाते हैं, जो छह बार एन बी ए चैंपियन और चार बार N B A all star रहे, जो कि बचपन में अपना कम हाइट के वजह से हाई स्कूल में उन्हें बास्केटबॉल टीम से रिजेक्ट कर दिया था। और उन्होंने कहा, I can accept failure, everyone fails at something, but I can't accept not trying. Paytm के फाउंडर विजय शेखर शर्मा, जो कि एक मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते थे, हिंदी मीडियम स्कूल पढ़ने के कारण उन्हें इंग्लिश बोलना प्लस लिखना बहुत ही प्रॉब्लम होता था। उनके आर्थिक परिस्थिति खराब होने के कारण वह कॉलेज भी ठीक से कंप्लीट कर नहीं पाए। कॉलेज से निकलने के बाद एक बिजनेस स्टार्टअप किया, पर बदकिस्मती से वो बिजनेस भी चला नहीं और दो हज़ार पाँच में वो पूरी तरह से बैंकरप्ट हो गए। हालत इतना खराब था कि उनके पास खाने के लिए भी पैसे नहीं थे। लेकिन आज वही लड़का इंडिया का यंगेस्ट बिलियनियर है। ए पी जे अब्दुल कलाम, जो इंडिया का इलेवन प्रेसिडेंट रहे, जिनके पिताजी एक समय नाव चलाया करते थे। परिवार और पढ़ाई का खर्चा चलाने के लिए वह पेपर भी बेचे। बचपन से ही उन्हें शौक था कि वह एक एयरफोर्स बने, लेकिन जब वह इंटरव्यू देने गए तब पच्चीस कैंडिडेट्स में से सिर्फ आठ कैंडिडेट्स को ही लिया गया और उनका रैंक नाइन्थ आया। उनके एयरफोर्स बनने के सपना एकदम टूट चुके थे, लेकिन उनके मेहनत, लगन और संघर्ष ने उन्हें उससे भी ऊंचा स्थान प्रदान किए और वह इंडिया का इलेवन प्रेसिडेंट रहे, जिनके under Indian army, Indian navy और इंडियन एयरफोर्स था।
दोस्तों, इस तमाम सक्सेसफुल इंसान की जीवनी से हमें यही सीख मिलती है कि अगर आपका टारगेट और उद्देश्य ठीक रहता है तो एक न एक दिन ज़रूर आप अपना लक्ष्य पे पहुंचेंगे, चाहे वो लेट क्यों ना हो, पर पहुंचेंगे ज़रूर। और दोस्तों, ये मैं दावे के साथ कह सकता हूँ, इस दुनिया में जितने भी सक्सेस पर्सन है, जितने भी सक्सेस बिजनेसमैन है, उन्होंने अपना लाइफ में कभी ना कभी कहीं ना कहीं बहुत बार फेल हुए हैं। क्योंकि सक्सेस को अचीव करने के लिए आपको अपना लाइफ में बहुत मुश्किल और कठिनाई का सामना करना पड़ेगा, जिससे आप बहुत बार फेल भी हो सकते हैं, because failure is a part of success. और दोस्तों, फेल तो वो होते हैं जो कोशिश करना छोड़ देते हैं, क्योंकि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। तो दोस्तों, आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा आप हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके आप हमारे मनोबल भी बढ़ा सकते हैं। आपका बहुमूल्य समय देने के लिए धन्यवाद।